हेलो फ्रेंड्स तो आज अपनी क्लासिक्स आडी शर्मा के एक्सेसाइज 9.3 करते हैं यह इस एक्सेसाइज का पार्ट वन है जिसमें 6 क्वेश्चेन है 6 के बाद नेक्स चो क्वेश्चेन होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में होंगे तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है which of the following statements are true हम यह चेक करना है कि statements true है या नहीं कैसे चेक करेंगे हम सबसे पहले तो इनको ऐसे लिख लेंगे 16 by 24, 20 by 30 अगर इनकी simplest form equal आ गई तो यह true है equal नहीं आती है तो true नहीं है 0 से 0 cancel किया यह तो cut नहीं सकता 2 by 3 अब देखने 16 और 24 किस टेबल में आ रहे है तो मैं पता यह 8 की टेबल में आ रहे है 8 2 जा 16, 8 3 जा 24 तो देखो इधर भी 2 by 3 इधर भी 2 by 3 तो क्या equal है तो यह equal है तो यहां क्या आ जाएगा true ठीक है इसी तरह से second है हम इसको भी check कर लेंगे 21 by 6, 35 by 10 अब देखो 21 और 6 किसी की टेबल में आ रहे है तो यह में 3 की टेबल में आ रहे है देखो 3 2 जा 6 3 7 जा 21 अब 10 और 35 क्या यह किसी की टेबल में आ रहे है तो जिसके पिछे 0 और 5 होती हो 5 की टेबल में तो आते ही है तो cancel करेंगे 5 2 जा 10 5 7 जा 35 तो यहां भी 7 by 2 आ रहा है यहां भी 7 by 2 तो यह दोनों क्या है equal तो यह भी क्या हो गया हमारे पास true इसी तरह तीसरा चेक किया 12 by 18 28 by 12 2 से cancel किया 2 6 जा 12 2 9 जा 18 3 से किया 3 2 सा 6 3 3 सा 9 इधर आ गया 2 by 3 यह जो है वो 4 की टेबल में आ रहा है 4 3 सा 12 4 7 सा 28 इधर 7 by 3 इधर 2 by 3 तो यह equal नहीं है तो यह क्या होगे हमारे पास false ऐसे ही हम यह देखेंगे 51 by 58 85 by 102 अब 51 और 58 यह तो किसी एक टेबल में आ नहीं है यह चेक है 17 में आ रहा है 17 5 सा 85 17 6 चा 1 by 2 अब यह 55 51 by 58 होगे है यह 5 by 6 तो यह क्या equal है नहीं है यह equal तो यह भी क्या होगे हमारे पास false इसी तरह से last वाड़ा देखा sorry 5 वाड़ा यह देखो 40 डिवाइड बाई 200 इधर 5 डिवाइड बाई 25 अब यह तो एक टेबल में आ रहा है 5 वाड़ा 5 5 वाड़ा 25 अब यह 0 से 0 कैंसल करें यह 4 by 20 बच्चा 4 वाड़ा 4 4 वाड़ा 20 यहां भी 1 by 5 यहां भी 1 by 5 तो यह equal होगे तो यह क्या होगे हमारे पास true इसी तरह इसिक्स पार्ट देखा हमने 99 by 45 44 by 20 यह 5 की टेबल से कैंसल हो रहा है तो हम 9 की टेबल से प्यूरा 9 5 वाड़ा 45 9 वाड़ा 9 9 वाड़ा 9 11 वाड़ा 5 इधर देखाए हमने 4 वाड़ा 4 4 वाड़ा 4 4 वाड़ा 20 यहाँ भी 11 by 5 यहाँ भी 11 by 5 तो यह भी क्या हो गया इक्वल यह भी क्या हो गया हमारे पास true यह था हमारा first question अब second देखो which of the following statement are in proportion हमें चेक करना कि proportion में है या नहीं है हम क्या करेंगे इंदों का ratio लेंगे और इंदों का अगर यह दोनों ratio में equal आते तो यह proportion में है otherwise नहीं है तो हम कैसे लिखेंगे इसको 8 by 16 क्या होता है हमारे पास 8 1 is 8 8 2 is a 16 यह तो 1 by 2 बन गया इस तरह से 6 और 12 चेक करा हमने 6 1 is a 6 6 2 is a 12 यह भी 1 by 2 बन गया यह भी 1 by 2 यह भी 1 by 2 इसका मतलब क्या है कि यह मारे पास क्या है proportion में तो 8 ratio 16 proportion का यह sign होता 4 dot इस तरह से और 6 ratio 12 हम लिखेंगे yes they are in proportion इस तरह से हमने चेक किया 6 by 2 2 1 is a 2 2 3 is a 6 यह भी 1 by 3 चेक किया यह तो कुछ cancel होई नहीं रहा तो क्या दोनों equal लग रहे हैं नहीं तो हम क्या लिखेंगे no 6, 2, 4, 3 are not in proportion ठीक है जो proportion में होगा हमारे पास उसको तो हम ऐसे लिख देंगे जो नहीं है उसको ऐसे ही रहने देंगे यह चेक किया हमने आगे 1, 50 2, 50 0 से 0 cancel अब देखो 5, 3 जा 15 5, 5 जा 25 यह आगया मारे पास 3 by 5 और 200 by 300 चेक किया 0 से 0 cancel करें यह आगया भाई 2 by 3 यहां 3 by 5 यहां 2 by 3 तो यह equal तो नहीं हुए यह equal नहीं हुए ना तो हम क्या लिखेंगे यह था हमारा सकेंड क्वेश्चन अब थार्ड देखो हमें एक्स की वैलू निकालनी है जहां एक्स अब हम बोक्स रख लेंगे यह बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह है और यहां हम यह रिख लेंगे ठीक है अब क्या करेंगे 11 yn 11, 11, 5, 55 हमें क्या करना है या तो हम क्रोस मल्टिप्लाई करके solve करें तब यहिए मारे पास संसर आजाएगा या हम क्या करें कि देखोँ एदए दर 1 की किस से मल्टिप्लाई करें कि 6 आजाएं, 6 से तो 5 की भी सेम अक्षर से मल्टिप्लाई होएगी तो 1 6 जा तो 6 है 5 6 जा कितना हो गया 30 यानि यहाँ पर हमारे पास x की value कितनी आ गई 30 ठीक है इसी तरह से second वाड़ा third वाड़ा और fourth वाड़ा है easy करने के लिए हम x के जगे box रिख लेते हैं अब देखो 3 वन्जा 3, 3 नाइन जा 27 तो अब यहाँ देखो हमें जिसकी side में number दियाता है न हमें उससे multiply start करनी है कि 9 की किस से multiply करें की 18 आ जाए तो 2 से करेंगे यहाँ 2 से की है तो नीचे भी 2 से करेंगे जिस नंबर से यहाँ multiply हो 7, 2 सा 14 अब 1 की किस से multiply करें की 15 आ जाए तो 15 से करनी पड़ेगी अब यहाँ 15 से होई है तो यहाँ भी 15 से होईगी तो 15 टूसा 13 ठीक है तो यहाँ पर box की value क्या आगे हमारे पास 13 ठीक है यह चेक करा है से ही 28 जा 16, 29 जा 18 अब यहाँ पर 9 की किस से multiply करें की 96 आ जाए तो हमारे पास यहाँ कोई भी नंबर नहीं जिसकी 9 से multiply करने पर 96 आ जाए तो हम इसको क्या से solve करेंगे अब इसको हम करेंगे cross multiply से ठीक है अब हम क्या करेंगे यह जो 9 multiply वड़ा था इसको divide में ले जाएंगे यह इधर आ जाएगा इसके divide में आ जाएगा तो यहाँ पर यह हटेगा तो यह क्या बज़ेगा सिरफ एक box बज़ जाएगा अब यह कुछ कैंसल हो रहा है ते 3 से ओर रहा है 3 3 9 3 3 9 3 2 6 अब आगे तो कुछ कैंसल हो नहीं रहा है इसमें तो हम क्या करेंगे multiply कर देंगे 32 की 8 के साथ और नीचे 3 as it is रह जाएगा तो यहाँ पर मारे पसंसर आ जाएगा 32 8 256 divided by 3 यह box की value है डिवाइड में भी कभी कभी हो जाता है ऐसे फूर्थ question देखो set up all proportion from numbers अब हमें यह proportion दिया वह यह ना में जैसे भी proportion बन सकते ना उनके वो सारे बनाने हैं तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि क्या इन इनका क्या आ रहा है तो 9 divided by 150 क्या बन रहा हमारे पास 3 3s are 9 3 5s are 50 और 0 अब 105 चेक किया अमने इसी तरह से 10750 से यह को हमने 5 से 5 2s are 10 5 1s a 5 यहां चेक किया हमने 5 3s are 15 5 5s are 25 और 0 यह किसी table में आ रहे 7 की table में तेबल में आ प्रपोर्शन तो क्या बन गया 9 रेशो 150 प्रपोर्शन 105 रेशो 1750 ठीक है एक तो मारे पास यह रेशो बन गया अब हम क्या चेक करते हैं हम इनको पलटके देखते हैं इसकी इसके साथ करते हैं और इसकी इसके साथ तब क्या आता है एंसर तो 9 डिवाइड वाइड वाइड व देखो 0 से 0 कैंसल 5 3 15 5 3 15 5 25 अब देखो यहां भी 35 और यहां भी 35 यहां भी 35 यहां निकि इनका भी प्रपोर्शन बन सकता है तो सेक्ट अमारे पास प्रपोर्शन क्या हो जाएगा 9 रेश्यो 105 प्रपोर्शन 150 रेश्यो वन सेवन फाइफ जीरो ठीक है तो दो प्रपोर्शन यह अब कैसा पॉसिबल है कि इसको डिवैड़ बाई इसको करेंगे और इसको डिवैड़ बाई इसको करेंगे देखो यह तो 9 है और यह 1075 कितना ज़्यादा बढ़ा इससे यह बिल्कुल पास पास के हैं तो यह दूर द प्रपोर्शन क्या हो जाएगा इसी को चेंज करके 150 रेशो 9 प्रपोर्शन 1750 रेशो 105 ठीक है इनको डिवैड़ करेंगे तो क्या जाएगा 50 डिवैड़ बैठी जाएगा 50 डिवैड़ बैठी जाएगा तो प्रपोर्शन हो नहीं क्या ऐसे भी पॉसिबल है ना क्योंकि इस पर्पोर्शिंट को हैं तो यह चार तरीके से हैं इसके प्रपोर्शन को चेंज किया, फिफ्ट क्वेस्टिन देखो, हमें इनकी तीन प्रपोर्शन बनानी है, इस तरह ऐसे कि यह उनको चेंज करके हम कर सकते हैं, सबसे पहले तो यह प्रपोर्शन दी हुई है, ठीक है, अगर हम इसको देखें, सिंप्लेस्ट फॉर्म में लिखें, तो यह ऐसे लिखी जा सकती हैं, 45 by 30 is equal to 24 by 16, 8 2s are 16, 8 3s are 25, 15 2s are 30, 15 3s are 45, 3 by 2, 3 by 2, यह निके यह प्रपोर्शन में दी हुई हैं न, इसने क्या बोला है, कि 3 प्रपोर्शन और बनाओ, इसी से, जिसके अंदर यही सारी ट्रम होनी चाहिए, ठीक है, each of the following मतलब है, जो ट्रम दी न, यही होनी चाहिए, तो एक तो यह बनी हुई है, तो हम 3 ट्रम बनाएंगे, फर्स्ट ट्रम क्या बनाएंगे, इसको यह आगे पिछे कर सकते हैं, तो यह हो गया, 30 ratio 45, proportion 16 ratio 24, ठीक है, हमारे पास एक तो यह बन गी है, अब दूसरा हम क्या कर सकते हैं, जैसे हमने पिछले वाड़े, यहाँ वाड़े कोशन में कहते था न, इसको इसके साथ करगे, फिर इसके साथ हो और इसके साथ चेक किया, हम भी क्या करेंगे, 45 की सके साथ और 30 की सके साथ चेक करेंगे, क्या proportion बन रहा है या नहीं, तो यह देखो, 45 divided by 24, और 30 divided by 16, ठीक है, 45, 30, तो हमने चेक किया, यह 3 से कट रहा है, तो 3 8s are 24, 3 1s are 3, 3 5s are 15, 15 by 8 आ रहा है, और यहां देखा, 2 8s are 16, 2 5, 1s are 2, 2 5s are 10, यह देखो, 15 by 8 यहां भी बन रहा है, 15 by 8 और यहां भी बन रहा है, यह दोनों भी चल सकते है, तो हमारे पास, second proportion क्या हो जाएगा, 45 ratio 24, proportion, 30 ratio 16, अब यह मिल या, तो तीसरा मिलना तो और इजी है, तीसरे में क्या करेंगे, इसका reverse कर देंगे, यानि 24 ratio 45, इनके प्लेस आगे पिछे कर देंगे, और इसी तरह से इसको आगे लाएंगे, 16 ratio 30, ठीक है, ऐसे ही यह है, बिल्कुल, तो यह second वाड़ा इस तरह से था, यह भी six by seven आए, यानि कि यह भी हमारे पास क्या इकवल आ रहे है, फिर हमने इनका proportion लिखा, और फिर इनका भी reverse कर दिया, ठीक है, तो यह था हमारा fifth question, अब six देखो, if four, x and nine are continued proportion, find the value of x, x की value निकालनी है, और यह बोला, यह तीनों जो है, वो proportion में है, proportion का मतलब क्या आता है, कि four divide by x करें, और x divide by nine करें, यह दोनों equal आएंगे, ठीक है, इसका मतलब यह है, x number ऐसा है, नंबर है, कि यहां भी आ रहा है, यही number और यहां भी आ रहा है, ठीक है, x कैसा number है, ऐसा number है, तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम करेंगे इनकी cross multiply, यह देखो, four nine जा, और इधर x multiply x, ठीक है, nine four जा, 36, यहां देखो, जिसकी power कुछ नहीं होती ना, उसकी power one होती है, और हमने पिछे पढ़ाया है न, अपने chapters में, कि अगर दो जागा पर power, यह same है, base same है, power हो जाती है, add one or one two, यानि x square की value क्या होगी, 36, तो x square की value का 36, 36 को हम क्या इसे लिख सकते हैं, 6 multiply 6 is equal to x square, 6, 6 चा 36 होता है न, तो यह क्या होगा, 6 की power 2, x की power 2, होगी न, तो अगर यह भी, अगर 2 x है और 2 6 है, तो इसका मतलब अगर 6, जो होगी हो जाएगा, 1 x, 1 x 6 की equal, यानि हमारे पास x की value क्या आगी, 6, यानि यहाँ पर एक ऐसा number है, 6, 6 number है, यह अगर उसको यहाँ पर रख दे, तो यह दोनों proportion में हो जाते हैं, ठीक है, रख के देखें, तो यह देखो, 4 x 6 रखा, 6 x 9, 2 x 2 जा 4, 2 x 3 जा 6, 3 x 3 जा 6, 3 x 3 जा 9, आ रहा ना, यहाँ भी 2 x 3, यहाँ भी 2 x 3, इसका मतलब अगर पर पर पोर्पोर्शन में है, तो इसका answer के आगा है, मारे पास x, 6, ठीक है, तो यह था पार्ट वन, पार्ट टू जो है, उसमें हम next questions करेंगे, तब तक के लिए आप इनके अच्छे से practice कीजिए, थन्यावाद,